गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर 52 ए आई है, इसे अच्छे से लेबल कर लीजिए, क्लास फोर्थ लिख लीजिए, डेट डाल दीजिए, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। आइए आज की काय पत्रिका में हमें क्या करना है, मीनू और निधि की बातचीत के साथ शुरू करते हैं। मीनू और निधि आज पार्क में मिले, आइए इनकी बातचीत को बोलकर पढ़ते हैं और कार्य पत्रिका का काम पूरा करते हैं। तो देखिए यहाँ लिखा है, सुनो निधि, आज मैं अपनी बहुत पुरानी सहेली रजनी से मिली। अवनीश ने कहा, क्या कहा, कौन? रजनी? कहा, रजनी मेरी सहेली है, रजनी दिल्ली में रहती है, रजनी के माता पिता रजनी को बहुत प्यार करते हैं, रजनी की एक छोटी बहन है भी है, रजनी उसका बहुत ध्यान रखती है। तो वो आपने क्या देखा कि ये निधि जो है, ये जो बार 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 निधि से सामने जो बात कर रही है ये, है ना, मीनू ये बार बार रजनी का नाम ले रही है, रजनी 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 रजनी। तो देखिए यहाँ क्या लिखा है, बच्चों क्या आपने ध्यान दिया कि जो मीनू है वो बार बार रजनी शब्द बोल रही है, है ना, बार बार। अब क्या है जो कि आपको अटपटा लग रहा है कि भाई ये बार बार रजनी रजनी क्यों कह रही है। आइए मीनू के बोले हुए वाक्यों को दोबारा से पढ़ते हैं। तो देखिए क्या लिखा है, रजनी मेरी सहेली है, वे दिल्ली में रहती है, उसके माता पिता उसे बहुत प्यार करते हैं, उसकी एक छोटी बहन भी है, वह उसका बहुत ध्यान रखती है। इन वाक्यों में रजनी के स्थान पर वे, उसके, उसे, उसकी शब्द का प्रयोग किया गया है। ये सभी शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। तो आपने देखा ना कि यहाँ पे जो ये सेंटेंस है वो कितना बढ़िया लगने लगा है पढ़ने में, है ना, सुंदर लगने लगा है, लग रहा है कि हाँ भाई हम कुछ पढ़ रहे हैं। ऐसा ऐसा लग रहा था कि पता नहीं क्या पढ़े जा रहे हैं, रजनी रजनी रजनी, है ना। तो हमने इस सेंटेंस में क्या करा, रजनी की जगह पे वे, उसका, उसे, उसकी, इन शब्दों का प्रयोग किया है, है ना। तो ये शब्द क्या कहलाते हैं, ये शब्द सर्वनाम शब्द कहलाते हैं। तो देखिए लिखा है, संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है वे सर्वनाम कहलाते हैं। यानी कि वे शब्द जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाए, जैसे संज्ञा क्या है, आ, जो भी है, रजनी, निधि, मीनू, ये सब नाम है, है ना। नाम शब्द क्या होते हैं, सारे संज्ञा होते हैं, दिल्ली, बॉम्बे। अब उनकी जगह पे अगर हम तुम, वे, ये, उसका, उसे, हमारा, इस शब्दों का इस्तेमाल करते हैं ना, तो ये सर्वनाम कहलाते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, नीचे दिए गए सर्वनाम शब्दों पर सही का निशान लगाइए। करना, सीता, वे, तो इसमें क्या हो गया, वे हो गया। उन्हें बुढ़ापा, आगरा, तो बुढ़ापा और आगरा तो नहीं होगा, तो क्या हो जाएगा, उन्हें हो जाएगा। केशव, अंकुश, तुम, तो इसका तुम हो जाएगा। माता, आप, सीमा, तो क्या हो जाएगा, आप हो जाएगा। ठीक है।
आगे चलते हैं तो देखिए यहाँ लिखा है नीचे दिए गए वाक्यों में सर्वनाम को लिखना है। तो देखिए जैसे कि अब यहाँ लिखा है आ, मेरी पेंसिल बड़ी है तो क्या हो जाएगा मेरी, दूध में कुछ पड़ा है तो क्या हो जाएगा कुछ। यहाँ क्या लिखा है हम इसी गांव में रहते हैं तो क्या हो जाएगा हम। इसके बाद क्या है वे बहुत अच्छा गाना गाता है तो इसमें क्या हो जाएगा वे। तो आप यहाँ पे लिख लेंगे हा माँ हम, यहाँ पे लिख लेंगे वह और हा वे, यहाँ पे लिख लेंगे कुछ, का में ऊ की मात्रा अच्छा कुछ। आया ना मज़ा, कर सकते हैं। चलिए आगे पढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए आपको चित्र दिया गया है, आओ बातचीत करें। क्या लिखा है प्यारे बच्चों साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए। आपको क्या लगता है कि चित्र में दिख रहे व्यक्ति और चूहा आपस में क्या बातें कर रहे होंगे? अनुमान लगाकर उनके संवाद यानी बातचीत को ज़ोर ज़ोर से बोलिए और अपनी कॉपी पे लिखिए। तो आंसर देखने से पहले इसको भी पढ़ लेते हैं। लिखा है बच्चों आपको कार्यपत्रिका मज़ेदार लगी ना, तो अब झटपट बताइए कि आपने क्या-क्या नया सीखा। तो आज हमने सर्वनाम शब्दों को सीखा है कि किस तरह से संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्द जो हैं वो सर्वनाम शब्द कहलाते हैं। तो चलिए इसका आंसर देख के अब हम वीडियो को फिनिश करते हैं। तो देखिए अब यहाँ ये चूहा इस मूंगफलियों को खा रहा है और कहता है क्या मैं इसे और ले सकता हूँ? तो ये आदमी कहता है हाँ हाँ क्यों नहीं, लेकिन फिर ये पूछता है क्या तुम्हें मूंगफली अच्छी लगी, है ना। तो आप इस तरह से इसे कर सकते हैं आसानी से। चलिए तो आज की वीडियो को हम यही ख़त्म करते हैं। आज की worksheet में बस इतना ही। अगर आपका ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.